मेरा मुबाइल नमबर 94253-01-01 अब लोग मेरे प्रोडान को देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं फर्माइस कर रहे हैं, इसके लिए मैं आप लोग कर रहे हैं आज मैं दे बहुत से मित्र कि फर्माइसाई हैं कि मकर रासी में मंगल केतू हो तो क्या प्रभाव होता है दोस्तों मैं एक चीजा बता जूँए कि मकर रासी कुछ बहाव मंगल होता है और एक मैं 2014 से मंगल मकर रासी में केतू के साथ आने जा रहा है उसकी युक्ती रही है मैं लगन से लेकर कि बारभो वहाव तक मंगल केतू युक्ती के बारे में रखलाने जा रहा है जिसके कुंडली में लगन मकर रासी होता है उसमें मंगल केतू बैठा हो इसे लोगों को सारी दित्पीना होती है जिद्धी होती है रोधी होती है इनके कारिकर्जी की छमता अच्छी नहीं होती है शादी विवार में भी भी लगन पाता है उसके अंदर मंगल और केतू बैठा हुआ हो ऐसे लोग आर्थिक लोग से परसान दखते हैं उम्मती में लुकावट आती है धन्ति हानी कराता है मांसिक प्युना देता है और जीवन संग्रस के साथ बैठा हो ऐसे लोग माता पिता से विवादी जीवन काड़ते हैं ऐसे लोग माता पिता के सन्योगी नहीं होते हैं ऐसे लोग के माता पिता का विचार ठीक नहीं राता है भाई बंदूों से भी अच्छा संबद नहीं है इस संजन के चौथे भाव में मकर राशी हो उसमें मंगलों केतु बैठा हुआ हो। अच्छा समाजी चतिश्था पाते हैं। ऐसे लोग प्रसाश्मी का दिकारी बनते हैं। ऐसे लोग चांकरी बनते हैं। ऐसे संजन के समाज में अच्छा है। पूझे जाते हैं। इस संजन के साथमें भाव में मकर राशी हो। उसमें मंगलों केतु की उप्ती हो। ऐसे लोग सत्मू से पस्त होते हैं। बिना वज़ा सत्मू पैदात करते हैं। केश मोखनमा लड़ते हैं। सत्मू अजिक रखते हैं। और जेल जाने के लिए संफाव। जिस संजन के साथमें भाव में मकर राशी हो। उसमें मंगलों केतु की उप्ती हो। ऐसे लोग वारे हैं तो जल्दी साधी नहीं होती हैं। जाएं। शादी सुदा हैं, ऐसे लोग कला की समस्याती हैं, ऐसे लोग सुफी पलिवाद दांपत जीवन शुफी नहीं रखता है, और दांपत जीवन के कला के कालम स्रामाजिक तर्किस्था दुमिन हो, जिस व्यक्ति की आठ्मे भाव में मकर रासी हो, उसमें मंगल और केफु विला ऐसे लोक्त्सवास के कारन चे सिसम्पिक तर्किर्ठी, अइसे व्यक्ति हाल बाईूक की समधाना रहती है, ऐसे लोग समाज में अपने ब्ल्कियों के कारन आप मानिक Palace, इस व्यक्ति की नौवे भाव में मकर रासी हो, उसमें मंगल, केफु पियुकि हो, ऐसे दूर दूर तक ख्याति प्राफ करते हैं, हर काले में इनको सफ़ता मिलती है, और समाज में लाखों रुपे की प्राफ दूरती है, इस व्यक्ति के तस्में भाव मकर रासी हो, उसमें मंगलों केजु बैठा हुआ हो, ऐसा क्या है अचानक इनको सरकार से पुझे जाते हैं, अचानक इनको प्राफों का पद मिलता है, अचानक इनको जो पार में लाख होता है, तो जो पती बनते हैं, ऐसे व्यक्ति कम समय में अपनी जीवन में सफ़ते हैं, इस व्यक्ति के ग्रहमें भाव में मकर रासी हो, और मंगल केजु बैठा हुआ हो, ऐसे जो लाख अधिक इनको पाते हैं, ऐसे जो परजाग हो जाते हैं, ऐसे जो समाज में मांसिक दिदा सकते हैं, नौकली हैं तो सस्पेंड हो जाते हैं, जो पारी हैं तो लाखों उस बेड़ागाते हैं, इस व्यक्ति के बारहमें भाव में मकर रासी हो, उसमें मंगल हो केजु बैठा हुआ हो ऐसे लोग पिदेश जाते हैं, ऐसे लोगों के संकान योग होते हैं, ऐसे लोग समाज में अच्छा यस्कृतिक लाख करते हैं, ऐसे लोग समाजी काले करते हैं, ऐसे लोग गरीबों के सहयोकी होते हैं, और गांदचना के दसिता लगावते हैं, दोस्तों मकर राची के मंगल प्रभाव आपको बताया इसको ध्यांद को सुलिए और किसी पतार का कोई विचाल को जानना है उसको कौन करिये मैं आपको सही उपादियों करूंगा नमस्क्राइब